हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Veer build housing में एक और नए video लेक्चर साथ। kam paise me ghar banaye series हमारी चल रही है और उस सीरीज़ का ये एट्थ नंबर यानी आठवें नंबर का video है। पुराने नहीं देखें तो जाकर देख लें। आज हम बात करने वाले हैं कि kam paise me ghar banaye जिसमें Cement, आपका building material जो भी होते हैं जिनमें Cement एक इम्पोर्टेंट होता है, बाकी आपके ब्रिक, एग्रीगेट, सैंड वगैरह हम किस तरह से स्टोर कर सकते हैं। अपने site पर जब हम वर्क करते हैं तो हमें किस तरीके से स्टोर करना चाहिए, हमें क्या-क्या सावधानी रखना चाहिए, मटेरियल कितना लेकर आना चाहिए, कुछ सामान्य सी और जनरल सी बातें हैं आज के video में हम करने वाले हैं। बाकी और भी बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो होती है, लेकिन वो सिर्फ बुक तक सीमित होती है, लेकिन जो प्रैक्टिकली हम site पर करते हैं और उसमें हमें किस तरीके से करना होता है, कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, वो सारी बातें आज के video में हम करने वाले हैं। सीधा मैं video में चलेंगे, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। देखिए, अगर मान लीजिए हम site पर स्टोर करते हैं तो उसमें होता है हमारा एक तो Cement फर्स्ट, दूसरा सैंड यानी रेत, तीसरा एग्रीगेट यानी कि गिट्टी या कपची और ईंट। ये जो चीज़ें हैं हम इन्हें स्टोर करते हैं कहाँ पर, अपनी site पर जहाँ पर हमारा घर बनने वाला है। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, हम अक्सर बाहर रख देते हैं, बहुत सारी ऐसी जगह होती हैं। कोशिश ये करें कि जब भी आप मटेरियल को उतरवा रहे हैं अपने घर पर या रखवा रहे हैं तो कोशिश ये होना चाहिए आपकी कि जो building material है वो जैसे कि ब्रिक्स हैं तो ब्रिक्स आपकी ऐसी जगह में हो जहाँ पर आपकी लेबर जो है उन्हें ज़्यादा प्रॉब्लम ना आए, ऐसी जगह आप उन्हें स्टोर करें या रखें। सेकंड, मैं Cement के बारे में आगे बताऊंगा आपको, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उसे समझना ज़्यादा ज़रूरी होता है क्योंकि Cement ख़राब हो जाती। अब बात आती है ब्रिक्स की, तो ब्रिक्स की बात कर लिए हम। अब आती है बात कपची या फिर एग्रीगेट की या गिट्टी कह सकते हैं। अब ये देखिए, हम जब भी बुलाते हैं तो दो टाइप से आपको बुलाना चाहिए या मिक्स खुद जाकर चेक करें आप, और ten M M twenty M M होना चाहिए। अगर आप स्टोन डस्ट यूज़ कर रहे हैं तो उसे भी आप कर सकते हैं, वो video ऑलरेडी बना चुका हूँ मैं, आपको चैनल में मिल जाएगा स्टोन डस्ट और नेचुरल सैंड में क्या अंतर है। देखिए अब यहाँ पर बात एक आती है कि इसके साथ साथ और भी building material होते हैं जो हमें तुरंत नहीं लगते, बाकी चीज़ें हम घर में भी स्टोर कर सकते हैं, लेकिन ये चीज़ें हम घर में स्टोर नहीं कर सकते। तो क्या करें हम, सिटी में अगर वर्क चल रहा है तो आप रोड पर रखते हैं जिससे रोड ब्लॉक हो जाती है, बाद में मोहल्ले वाले परेशान होते हैं और बाकी लोग भी आपकी शिकायत तक कर देते हैं। और अगर मान लीजिए आपका रूल्स के अकॉर्डिंग नहीं है या थोड़ा बहुत भी रूल्स से अलग बन रहा है इस सिचुएशन में वो परेशान कर देते हैं आपको और नगर निगम, नगर पालिका वाले आ जाते हैं और आप पे फाइन भी कर देते हैं, चार्ज भी लग जाते हैं। कोशिश ये करें कि मटेरियल हम उतना ही बुलाएं जितना ज़रूरी है और बाकी लोगों को भी प्रॉब्लम ना हो। और इसके साथ साथ एक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ आपको याद रखना है कि जो ब्रिक्स है यानी कि ईंट है, उसे आप बारिश के पहले बुला लें। मैंने एक बार बताया था आपको एक वीडियो में कि जो आप अगर घर बना रहे हैं तो सही टाइम क्या होता है, किस मौसम में आपको स्टार्ट करना चाहिए। वो तो हमारा मौसम मैंने लगभग आपको दीपावली के आसपास बताया था, यानी कि अक्टूबर नवंबर के आसपास, जिससे ज़्यादा कोई दिक्कत आपको नहीं आती। तो अगर मान लीजिए आप सोच रहे हैं, प्लान कर रहे हैं, तो आपको इस सिचुएशंस में अभी आप, क्योंकि बारिश होगी तो जो ईंट होती है उनके भट्टे रहते हैं वो खेतों में होते हैं और उसकी वजह से उनके चार्ज भी बढ़ जाते हैं। और इस सिचुएशन में आप वहाँ पर यानी कि आपका जो बुलवाने का है वो चार्ज बढ़ जाएगा, या तो आपको उस क्वालिटी की नहीं मिल पाएगी, तो उसको पहले से स्टोर कर लें, पानी भी लग जाएगा उसमें तो और अच्छी बात है। जो ख़राब रहेगी वो सेकंड क्लास थर्ड क्लास की ख़राब हो जाएगी तो और अच्छा घर बनेगा। अब इसके बाद जो गिट्टी है वो कोशिश करें कि ज़्यादा धूल मिट्टी में ना रखें उसे, नीचे से आप कुछ एक आप चटाई टाइप बीच नीचे डाल सकते हैं और उसके बाद रखें। सैंड को भी आप ऐसे ही स्टोर करें। अब सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट और मेन चीज़ जो लास्ट में थी हमारी Cement. Cement को आप जब भी स्टोर कर रहे हैं तो पॉलीथीन से कवर करें। आप नीचे कुछ पटे या वुडन के आप कुछ इस तरीके से रख दें कि उसकी हाइट मेंटेन हो। हाइट लगभग आप एक फीट रख लें। अगर मॉइस्चर वगैरह की कंडीशन है, Cement ख़राब हो जाती है, मॉइस्चर ना आए, आजू बाजू से यानी सभी तरफ से आप ये कोशिश करें कि एक एक से डेढ़ डेढ़ फीट दूरी रखें। ये हम जो जनरल करते हैं वर्क में उसकी बात कर रहा हूँ। अगर आप बुक्स में देखोगे या फिर आप बेयर हाउस या फिर गोडाउन में स्टोर करने की बात देखोगे तो वहाँ पर और डिफरेंट कंडीशन होती है, वहाँ पर अलग तरीके से स्टोर किया जाता है। और एक कोशिश अवश्य करें आप Cement स्टोर कर रहे हैं तो जो Cement मान लीजिए पहले आई है, कोशिश ये करें कि वो पहले ही जाए भी, और आपकी हाइट रखना है आपको ज़्यादा से ज़्यादा आठ से दस ही, एक के बाद एक ऊपर रख रहे हैं अगर आप तो आठ से दस ही बैग रखें, उससे ज़्यादा ना रखें जिससे गिरने का डर होता है। जो पहले Cement आई है वो पहले ही आपकी वर्क में यूज़ होना चाहिए। ये चीज़ आपको सबसे ज़्यादा तौर पर याद रखना है या फिर ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पर गलतियाँ कर देते हैं। जो पहले आई है Cement वो पड़ी रहती है, जो बाद में आई है वो यूज़ हो जाती है। तो इस चक्कर में जो पहले आई हैं वो पहले आउट नहीं होती तो बहुत टाइम हो जाती है, जिससे स्ट्रेंथ उसकी कम हो जाती है। I hope इस video में आपको एक सामान्य सी जानकारी के तौर पर मैं देना चाहता था कि आप किस तरह से स्टोर कर सकते हैं, कैसे स्टोर करना चाहिए, और इनकी जो साइड से डिस्टेंस है ज़्यादा ना रखें, नहीं तो लेबर का खर्च आपका बढ़ सकता है।
आई होप आपको इसमें ज़्यादा कोई डाउट नहीं होगा और 99% लोग इस बात को जानते भी होंगे कि कैसे स्टोर करना है। लेकिन सीरीज चल रही है और इसमें हमें कंटिन्यू करना है जिससे हर एक बात आपको पता हो और छूटना नहीं चाहिए कोई भी बात। ये मेरी कोशिश है। आई होप video पसंद आया। वीडियो पसंद आता तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ। अब तक के लिए थैंक यू।